नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। आप क्लास ट्वेल्थ का स्टूडेंट हैं और इस बार बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में class twelfth Hindi chapter eight सिपाही की माँ के जो भी वी वी आई objective है वह बताऊंगा और यह objective बार बार पूछा जाता है, तो प्लीज़ आप लोग एक बार इसको ज़रूर देख लीजिए ताकि आपको बोर्ड एग्जाम में जो भी objective इस चैप्टर से आए आप आसानी से बना लें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, सिपाही की माँ कहाँ एकांकी है जिसका लेखक आपको पता है कि मोहन राकेश है। मोहन राकेश का जन्म ये भी याद रखिएगा आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस को हुआ था, ठीक है ना। कहाँ हुआ था? पंजाब में हुआ था। तो चलिए इसको जो भी objective है वो पढ़ लेते हैं एक बार और देखते हैं। प्लीज़ आप लोग हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा टोटल कितना objective आपको सही हुआ। फर्स्ट क्वेश्चन है, मोहन राकेश का बचपन का क्या नाम था? मोहन राकेश का बचपन का क्या नाम था? मदन मोहन मुगलानी, कृष्ण मोहन मुगलानी और राधा कृष्ण मुगलानी, रामकृष्ण मुगलानी। तो याद रखिएगा इसका बचपन के नाम था मदन मोहन मुगलानी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं। मुन्नी कौन थी? सुखनी की बेटी, रजनी की बेटी, शिवानी की बेटी, बिशनी की बेटी। आपको पता है कि जो मुन्नी है वो किसकी बेटी है? तो आपको पता होना चाहिए बिशनी के बेटी है, समझे, यानी बिशनी सिपाही की माँ। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। सिपाही की माँ एकांकी की कथा वस्तु है। ये निम्न मध्यम वर्ग की, उच्च वर्ग की, उच्च मध्यम वर्ग की, निम्न वर्ग की। तो देखिए तीन के आपको ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर ए निम्न मध्य वर्ग की, ठीक है। कौन सही होगा? Option number A. Question number four है, सिपाही की माँ एकांकी की बिशनी चरपाई के पास मोड़ पर बैठे क्या करती दिखाई देती है? यानी सिपाही की माँ में एकांकी की बिशनी चरपाई के पास मोढ़े पर बैठी क्या करती दिखाई देती है? सूत काटती, स्वेटर बुनती, चटाई बुनती, चावल बुनती, रंग। तो आपको चार का आंसर याद रखिएगा, चार का आपको आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर ए सूत काटती, ठीक है ना। अगला है, रंगून कहाँ है? रंगून वही रंगून है, याद रखिएगा जब आप हिस्ट्री पढ़े होंगे तो जो भारत के मुगल वंश के अंतिम शासक बहादुर शाह जफर था उसको वहीं पकड़कर ले गया था, कहाँ? रंगून में ही, ठीक है। तो रंगून कहाँ है? नेपाल में, बर्मा में, जापान में, चीन में। याद रखिएगा यह बर्मा में है, ठीक है ना, ऑप्शन बी। मोहन राकेश रचित नाटक संग्रह है उत्तर प्रियदर्शी, पहला राजा, सत्य हरिश्चंद्र, आषाढ़ का एक दिन। तो याद रखिएगा इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आषाढ़ का एक दिन। लाइक शेयर कर दीजिएगा जो भी स्टूडेंट है।
सिपाही की माँ एकांकी के लेखक कौन है या सिपाही की माँ का रचनाकार कौन है? तो याद रखिएगा सिपाही के माँ रामधारी सिंह दिनकर, मोहन राकेश, नामवर सिंह, उदय प्रकाश। इसका ऑप्शन बी सही होगा, मोहन राकेश। मोहन राकेश याद रखिएगा इसका जन्म 8 जनवरी 1925 में पंजाब में हुआ था, ठीक है ना। और माता के नाम बच्चन और पिताजी के नाम इसका करमचंद गुगलानी थे, ठीक है ना, याद रखिएगा। बिस्नी किस एकांकी का पात्र है? पैर तले की जमीन, लहरों के राजहंस, आधे अधूरा, सिपाही की माँ। तो बिस्नी जो एकांकी किस एकांकी के पात्र है? तो सिपाही की माँ का है। मानक की माँ का क्या नाम था? कुंती, मुन्नी, बिस्नी, इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है जो मानक की माँ है वह बिस्नी है। नौ का कौन सही होगा? नौ का ऑप्शन सही होगा सी, बिस्नी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। मानक किस युद्ध में सिपाही के रूप में रूप में लड़ने बर्मा गया था? प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, कारगिल युद्ध, इनमें से कोई नहीं। तो दस के आपको ऑप्शन बी होगा, सेकेंड वर्ल्ड वार, यानी द्वितीय विश्व युद्ध में मानक क्या किया गया, गया था बर्मा में युद्ध लड़ने, ठीक है। सिपाही की माँ एकांकी में किसकी कथा वस्तु प्रस्तुत की गई है? माँ बेटा के, माँ बाप के, माँ बेटी के, इनमें से कोई नहीं। तो ग्यारह के आपको पढ़े होंगे तो आपको पता होगा इसमें माँ और बेटी, माँ बेटी की कथा वस्तु प्रस्तुत की गई है। ऑप्शन कौन सही होगा? ऑप्शन ग्यारह के ऑप्शन सी सही होगा। लाइक शेयर कर दीजिएगा, जो भी स्टूडेंट है प्लीज लाइक शेयर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों का शेयर भी जरूर कीजिएगा। मोहन राकेश किस पत्रिका के संपादक रहे? सारिका, सरिता, स्मारिका, इनमें से कोई नहीं। तो बारह के आपको ऑप्शन सही होगा सी या ए होगा सारी सारिका, ठीक है ना। बारह का मोहन राकेश इस पत्रिका के ही संपादन किया था। मुन्नी डाक गाड़ी के पीछे क्यों जाती है? राशन के लिए, पेंशन के लिए, चिट्ठी के लिए, किसी अन्य कार्य के लिए। तो आपको पता है कि मुन्नी डाक जब डाक गाड़ी जनाई जिस समय आता है उसके पास जाता है कि उसको कोई ना कोई उम्मीद रहता है कि चिट्ठी आया होगा। ग्यारह तो तेरह के आपको सी सही होगा। और चौदह क्वेश्चन है, नाटक के क्षेत्र में जयशंकर प्रसाद की सबसे बड़ी प्रतिभा कौन मानते हैं? और चौदह के आपको होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी, बालकृष्ण भट्ट जी, जयप्रकाश नारायण जी, मोहन राकेश जी। तो एक यानी जो क्वेश्चन है चौदह, उसका आंसर आपको सही होगा option number D Mohan Rakesh, ठीक है ना। यानी क्वेश्चन था कि नाटक के क्षेत्र में, नाटक के क्षेत्र में जयशंकर प्रसाद के बाद किसके सबसे बड़ी प्रतिभा कौन मानते हैं? तो ये मोहन राकेश जी का, ठीक है।
मोहन राकेश, याद रखिएगा। सिपाही की माँ शीर्षक पाठ में हड्डियों को चलता फिरता ढांचा कौन है? पलटू राम, दिन्नू कुम्हार, सियाराम मोची, पंडित दीनानाथ। तो पंद्रह के आपको ऑप्शन बी सही होगा, दिन्नू कुम्हार, ठीक है ना, ऑप्शन याद रखिएगा। ईसाई लड़कियों बिस्नी का घर आकर क्या मांगती है? रुपये, कपड़े, चावल, दाल, इनमें से कोई नहीं। तो सोलह के आपको ऑप्शन बी सही होगा, वह चावल दाल मांगती है, ठीक है ना। तेरह दिनों तक हम लोग भूखे प्यासे जंगली रास्ते में चलते रहे, यह किसने कहा? कुंती, चौधरी, ईसाई लड़की, दिन्नू। तो सत्रह के आपको आंसर सही होगा कि चौदह तेरह दिनों तक हम लोग भूखे प्यासे जंगल रास्ता में चलते रहे, यह ईसाई लड़की कही थी, ठीक है ना। मोहन राकेश किस आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षर थे? नई कहानी आंदोलन के, कविता आंदोलन के, स्वाधीनता आंदोलन के, समाज सुधारक आंदोलन के। तो अठारह के आपको ऑप्शन ए सही होगा, नई कहानी आंदोलन के, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? ए सही होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी रचना मोहन राकेश की है? रसताल यात्रा, सुखमय जीवन, न आने वाला कल, हार हारे को हरि नाम। तो उन्नीस का आंसर आपको सही होगा ऑप्शन नंबर सी, न आने वाला कल, जिसका लेखक है कौन है? मोहन राकेश, याद रखिएगा, न आने वाले कल, ठीक है, इसका लेखक कौन है? मोहन राकेश है। लाइक शेयर कर दीजिएगा, जो भी स्टूडेंट है प्लीज लाइक शेयर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किसकी माँ पागल हो गई है? मानक की, सिपाही की, चौधरी को, दिन्नू को। तो बीस का आपको ऑप्शन होगा बी, सिपाही की। किसकी माँ पागल हो गई है? तो याद रखिएगा सिपाही की। ऑप्शन कौन सही होगा? बीस का बी सही होगा। लाइक शेयर कर दीजिएगा। मुन्नी की उम्र कितनी हो गई थी? दस वर्ष, बारह वर्ष, चौदह वर्ष, सोलह वर्ष। तो आपको पता होगा कि मुन्नी की उम्र कितनी हो गई थी, तो इसका आंसर होगा चौदह वर्ष, यानी ऑप्शन सी सही होगा। निम्नलिखित में बिस्नी की पड़ोसन कौन थी? आभा, बिमला, कुंती, माधुरी। याद रखिएगा जो कुंती थी, बाईस के आपको ऑप्शन सही होगा सी, कुंती जो बिस्नी के क्या था, पड़ोसी थी, ठीक है। मुन्नी किस दिन मानक की चिट्ठी के आने की भविष्यवाणी करता है? बुधवार को, बृहस्पतिवार को, सोमवार को, मंगलवार को। तो तेईस के आपको ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर डी, मंगलवार, ठीक है ना, ट्यूसडे। कौन कहता है मैं इसकी लाश लेकर जाकर चील और कौवे को आगे डाल दूंगा? मानक, सिपाही, दिन्नू, चौधरी। तो चौबीस का ऑप्शन बी सही होगा, सिपाही, ठीक है। किसके करों में मोती तारों की तरह चमकते हैं? किसके करों को मोती तारों की तरह चमकते हैं? बंतों की, तारों की, धनों की, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन आपको सही होगा बी, तारों की। किस पाठ में यह उदाहरण आया है? किस पाठ में यह उदाहरण आया है? फौजी वहां लड़ने के लिए वह भाग नहीं सकते, जो फौज छोड़कर भागते उसे गोली मार दी जाती, यानी किस पाठ में उदाहरण आया है? तो 26 का आपको आंसर पता है, यह सिपाही की माँ में है, ठीक है ना, यह बात कहा गया है। मोहन राकेश जी का जन्म कब हुआ था, ये मैं आपको बता दिया हूँ कि 8 जनवरी 1925 में हुआ था। कब हुआ था? 8 जनवरी 1925 के हुआ था। कहाँ हुआ था? पंजाब में हुआ था। पंजाब के कहाँ? अमृतसर में, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इनमें कौन सी कृति मोहन राकेश की है? जिंदगी मुस्कुराई, जानवर और जानवर, कोसी का घटा घटवार, बहती गंगा। तो 28 का आपको आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी, जानवर और जानवर। यह कृति किसकी है? मोहन राकेश की है, ठीक है, जानवर और जानवर। अगला क्वेश्चन है, मोहन राकेश का जन्म कहाँ हुआ था? तो महुई आजमगढ़ में, बी है जंडी वाली गली अमृतसर में, अनपुर मध्य प्रदेश में, लखनऊ उत्तर प्रदेश में। जंडी वाली गली अमृतसर यानी पंजाब में इनका जन्म 1925 में 8 जनवरी को हुआ था। तीस सिपा यानी तीस क्वेश्चन है, सिपाही के माँ किस एकांकी संग्रह से लिया गया है? अंडे के छिलका तथा अन्य एकांकी से लिया गया है, याद रखिएगा। मुन्नी और मानक की माँ का नाम क्या है? मुन्नी और मानक की माँ, मुन्नी और मानक की माँ जो है वह बिस्नी है। कौन है? बिस्नी है। सिपाही की माँ एकांकी के अनुसार लड़ाई कहाँ हो रही है? तो 32 का आपको आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी, बर्मा में, ठीक है। मोहन राकेश की एकांकी का शीर्षक है रोज सिपाही की माँ जूठन शिक्षा, सिपाही की माँ, समझे? सिपाही की माँ कौन है? सिपाही की माँ कौन है? द्रुपदेई, द्रुपददेई, बिस्नी देई, लखन देई, हरख देई। तो बी ऑप्शन याद रखिएगा 34 के सही होगा ऑप्शन बी, बिस्नी देई। सिपाही की माँ एकांकी में कुंती कौन है? कुंती कौन है? पड़ोसिन है, याद रखिएगा कौन है? पड़ोसिन। लाइक शेयर कर दीजिएगा जो भी स्टूडेंट है। 36 क्वेश्चन है, रवेश क्या होता है? रेशमी चादर, ऊनी चादर, मोटे सूत की ऊनी चादर और केवल कंबल। इसका आंसर होगा मोटी, मोटे सूत की बनी चादर, यही रवेश होता है। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको समझ में आया होगा और जितना objective है आपको पूरे के पूरे सही किए होंगे। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा और प्लीज़ अगर आप इसी तरह से अगर objective और सब्जेक्टिव भी चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच पाए। तो चलिए आप सभी को इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।